हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel GS from basics में। और आज हम लेके आए हैं daily current affair 7 मई 2022 के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो चलिए शुरू करते हैं हमारी आज की वीडियो। तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, प्रतिवर्ष विश्व हाथ स्वच्छता दिवस या वर्ल्ड हैंड हाइजीन डे कब मनाया जाता है? तो अगर बात आती है विश्व हाथ स्वच्छता दिवस, तो ये बहुत ही फेमस रहा है क्योंकि कोरोना टाइम में हाथों की सफाई के बारे में काफ़ी ज़्यादा बातें कही गई हैं। तो ये दिवस अभी मनाया गया है हाल ही में, और अगर देखा जाए कितनी तारीख को मनाया गया है, 5 मई को मनाया गया है। और अगर हम बात करें इससे पहले हमने देखा था 4 मई को, 4 मई को था हमारा कौन सा दिवस, अग्निशमन दिवस। 4 मई से पहले अगर हम देखें तो 3 मई को हमने देखा था एक दिवस मनाया गया था अस्थमा दिवस, और एक दिवस मनाया गया था प्रेस के लिए। तो यहाँ बात आती है प्रेस स्वतंत्रता के लिए बात आती है। और उससे पहले भी अगर हम देखें तो 1 मई को हमारा कौन सा मनाया गया, 1 मई को मजदूर दिवस। तो ये सभी इंपॉर्टेंट दिवस वाले दिन है, तो ये आपको सभी याद रखने हैं। तो मई के जितने भी हैं, 1 तारीख हो गई, 3 तारीख हो गई, और उसके बाद में 4, और फिर आज हमने देखा 5 तारीख। तो 5 तारीख को हमें देखने को मिला विश्व हाथ स्वच्छता दिवस। नेक्स्ट है हमारा अगला क्वेश्चन, भारत की पहली आदिवासी स्वास्थ्य वैधशाला की योजना किस राज्य द्वारा की गई है? तो आदिवासी मतलब ट्राइबल्स के लिए अगर बात आती है तो उनके स्वास्थ्य के लिए एक वैधशाला की घोषणा किस राज्य ने करी है? तो ये करी है उड़ीसा ने। और उड़ीसा में अगर देखा जाए इसकी स्थापना कहाँ पर होगी, इसकी स्थापना होगी भुवनेश्वर में। तो भुवनेश्वर में इसकी स्थापना होगी, तो इस वजह से यहाँ पर उड़ीसा इंपॉर्टेंट हो जाता है। और उड़ीसा के अगर देखा जाए, उड़ीसा के राउरकेला में सबसे बड़ा हॉकी का स्टेडियम बन रहा है, बिरसा मुंडा स्टेडियम। तो उड़ीसा आपको याद रखना है, और उड़ीसा में ही आदिवासी स्वास्थ्य वेधशाला की भी घोषणा की गई है। नेक्स्ट है हमारा अगला क्वेश्चन, 5 मई 2022 को परिसीमन आयोग ने केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर के लिए कितने विधानसभा क्षेत्र रखे हैं? तो परिसीमन आयोग, परिसीमन आयोग का जो मुख्य कार्य होता है, वो मेन काम इनका होता है कि विधानसभा या फिर अगर लोकसभा की बात होती है तो उन क्षेत्रों के लिए कितनी सीटों का आरक्षण किया जाए, किस क्षेत्र में कितनी सीटें होंगी, इस बात का जो निष्कर्ष निकालता है वो कौन निकालता है, परिसीमन आयोग। और अभी हाल ही में जम्मू कश्मीर के परिसीमन आयोग ने बताया है कि जम्मू कश्मीर के विधानसभा में कुल कितनी सीटें होंगी। तो जम्मू कश्मीर में कुल होंगी 90 सीटें। और अगर हम बात करें तो जम्मू कश्मीर में अगर हम बात करें तो ये दो तरह से डिवाइडेड होंगी। जम्मू में अगर बात आती है तो जम्मू में होंगी 43 सीटें और कश्मीर में होंगी आपकी 47 सीटें। और कुल मिला के अगर देखा जाए कुल हैं ये 90 सीटें, जिसमें से अगर बात आती है एसटी के लिए आरक्षित की गई हैं हमारी 9 सीटें। तो 9 सीटें एसटी के लिए आरक्षित हैं, जम्मू के लिए 43 हैं और कश्मीर के लिए 47 हैं।
तो ये आपको ध्यान रखना, पूरे जम्मू कश्मीर में कितने निर्वाचन क्षेत्र हैं? तो पाँच निर्वाचन क्षेत्र हैं जम्मू कश्मीर में। तो ये आपको ध्यान रखना है, परिसीमन आयोग ने जम्मू कश्मीर के लिए कितनी सीटें दी हैं? नब्बे सीटें दी हैं। और अगर हम बात करें यूपी की विधानसभा में कितनी सीटें हैं, तो यूपी की विधानसभा में है हमारी 403 सीटें। नेक्स्ट है हमारा अगला क्वेश्चन, 4 मई 2022 में किसने भारतीय वायुसेना के महानिदेशक निरीक्षण और सुरक्षा का पदभार संभाला है? तो अभी हाल ही में अगर पदभार की बात करी जाए तो वायुसेना के महानिदेशक कौन बने हैं? संजीव कपूर बने हैं। तो ये हमारी नियुक्ति वाला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो हाल ही में एनएचआरसी के अध्यक्ष नियुक्त हुए हैं जस्टिस अरुण मिश्रा। और हमारे वर्तमान में क्या कौन है? गिरीश चंद्र मुर्मू। और ओएनजीसी की पहली महिला कौन है? अलका मित्तल। सेबी की पहली महिला अध्यक्ष माधबी पुरी बुच। और अगर बात बात आती है जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की पहली महिला अध्यक्ष धृति बनर्जी। और इसरो के अध्यक्ष कौन है? सोमनाथ। और भारत के मुख्य वैज्ञानिक सलाहकार कौन है? अजय कुमार सूद। और अगर बात करी जाए भारत के मुख्य आर्थिक सलाहकार तो अनंत नागेश्वरन। तो ये सभी इंपॉर्टेंट नियुक्तियां आपको याद रखनी है। और वर्त अभी हाल ही में भारतीय वायुसेना के महानिदेशक कौन बने? संजीव कपूर। नेक्स्ट हमारा अगला क्वेश्चन, 6 से 8 मई 2022 तक जीतो कनेक्ट 2022 का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? तो यहाँ अगर बात आती है इसका आयोजन किया जा रहा है पुणे में। तो पूना कहाँ है? ये हमारा महाराष्ट्र में है। और पुणे को मुंबई से जो जोड़ता है वो एक दर्रा जोड़ता है। कौन सा दर्रा है? भोरघाट दर्रा। तो भोरघाट दर्रा अगर देखा जाए मुंबई और प्लस किसको जोड़ता है? पुणे को जोड़ने का काम करता है। और पुणे में ही किसका आयोजन किया जा रहा है? जीतो कनेक्ट 2022 का आयोजन किया जा रहा है। नेक्स्ट हमारा अगला क्वेश्चन, 5 मई 2022 को कौन 8000 मीटर से अधिक ऊंची पांच चोटियों को फतेह करने वाली पहली भारतीय महिला बन गई हैं? तो पहली भारतीय महिला कौन बनी है? प्रियंका मोहितो। और अगर बात आती है माउंट एवरेस्ट को फतेह करने वाली पहली महिला कौन थी? तो अरुणिमा सिन्हा थी। और अभी वर्तमान में अगर देखा जाए पांच चोटियों को फतेह करने वाली 8000 मीटर से अधिक ऊंची पांच चोटियों को फतेह करने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी है? प्रियंका मोहितो। तो इन्होंने अगर देखा जाए एक तो आपका माउंट एवरेस्ट जो एशिया की सबसे ऊंची चोटी है माउंट एवरेस्ट है। और अगर बात आती है तो भारत में एक हमारी केटू है। उसके अलावा अगर बात करी जाए तो मकालू पर्वत, और इसके अगर बात करी जाए लहासा पर्वत, लहासा पर्वत, और लास्ट में हमारी बात आती है किलिमंजारो। तो ये पांच चोटियां हैं, इन पांचों चोटियों को भारतीय महिला प्रियंका मोहितो ने फतेह किया है। तो ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट हमारा अगला क्वेश्चन, 5 मई 2022 को कौन टी ट्वेंटी क्रिकेट में सबसे अधिक अर्धशतक जड़ने वाला विश्व का पहला बल्लेबाज बन गया है? तो विश्व के पहले बल्लेबाज बन गए हैं डेविड वार्नर। और डेविड वार्नर ने अगर देखा जाए ये ऑस्ट्रेलिया के खिलाड़ी हैं और इन्होंने अब तक लगभग 89 अर्धशतक बना दिए हैं। तो इसीलिए ये सबसे अधिक अर्धशतक जड़ने वाले विश्व के पहले बल्लेबाज बन गए टी ट्वेंटी में, जिनका नाम है डेविड वार्नर। तो ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है हमारा अगला क्वेश्चन, 4 मई 2022 को किसने शुक्र ग्रह के अध्ययन हेतु दिसंबर 2024 में शुक्रयान प्रथम मिशन भेजने की घोषणा की है? तो 2024 में शुक्रयान की बात अगर करी जाए, किसने कही है? इसरो ने करी है। रॉसकॉस्मोस रशिया की है, जाक्सा जापान की है और नासा अमेरिका वालों की है। तो इसरो ने अभी बात करी है शुक्रयान प्रथम शुक्र के अध्ययन के लिए। और शुक्र को अगर देखा जाए, शुक्र ग्रह जो है ये कहलाता है पृथ्वी की बहन, या सुबह का तारा या शाम का तारा भी शुक्र ग्रह को कहते हैं। और पूरे सौरमंडल में सबसे गर्म ग्रह भी अगर कोई है तो वो कौन सा है? वो शुक्र ग्रह है। और शुक्र की अगर स्थिति देखी जाए तो सूरज सबसे पहले आता है, फिर आता है बुध, और उसके बाद में शुक्र, और उसके बाद में है पृथ्वी, और फिर है हमारा मंगल। तो ये हमारा अगर देखा जाए तो यहाँ पर शुक्र पृथ्वी का पड़ोसी भी है, इसीलिए इस शुक्र को पृथ्वी की बहन भी कहा जाता है। और पूरे सौरमंडल का सबसे गर्म ग्रह भी कौन सा है? शुक्र है। और अगर बात करी जाए हमारे सौरमंडल में दो ग्रह ऐसे हैं जो बाकी सभी ग्रहों से विपरीत घूमते हैं, क्योंकि ज्यादातर ग्रह हमारे पश्चिम से पूर्व की ओर घूमते हैं और शुक्र की अगर बात करी जाए तो ये हमारा पूर्व से पश्चिम की ओर घूमता है। तो इसीलिए यहाँ पर शुक्र और अरुण दो ऐसे ग्रह हैं जो हमारे सौरमंडल में विपरीत दिशा में घूमते हैं। नेक्स्ट है हमारा अगला क्वेश्चन, भारत का पहला फ्लो केमिस्ट्री टेक्नोलॉजिकल हब किस शहर में स्थापित किया गया है? तो अगर इसकी बात करी जाए तो ये जो हमारा स्थापित किया जाएगा ये किया जाएगा हैदराबाद में। और हैदराबाद अगर देखा जाए किसकी राजधानी है? तेलंगाना की राजधानी है। तो हैदराबाद से रिलेटेड आपको बात याद रखनी है, हैदराबाद तेलंगाना की राजधानी, और यहीं पर अभी पहला फ्लो केमिस्ट्री टेक्नोलॉजिकल हब बनाया जाएगा। तो हैदराबाद अगर देखा जाए ये एक रियासत भी थी जो हमारी पाँच सौ बावन रियासतों में एक रियासत थी, जहां पर हैदराबाद के निजाम ने भारत में शामिल होने से मना कर दिया था। ये रियासत पाकिस्तान में शामिल होने वाली थी, लेकिन पटेल ने अगर देखा जाए यहाँ पर पुलिस कार्रवाई करवाई थी अपोलो मिशन, जिसके द्वारा हैदराबाद को किस में मिलाया गया? भारत में मिलाया गया। तो हैदराबाद ऐसी रियासत थी जिसको पुलिस कार्रवाई के द्वारा भारत में जिसका विलय किया गया। नेक्स्ट है हमारा अगला क्वेश्चन, 4 मई 2022 को भारतीय तटरक्षक इंडियन कोस्ट गार्ड ने कहां पर अपना दूसरा एयर स्क्वाड्रन 845 स्क्वाड्रन कमीशन किया है? कमीशन मतलब शामिल किया है। तो कहां पर शामिल किया है अगर इसकी बात करी जाए तो इन्होंने शामिल किया है ये कोची में। और कोची अगर देखा जाए कोची कहाँ है? केरल में है। और केरल के कोची में जो पहली अगर वाटर मेट्रो चलाई गई तो वो केरल में ही चलाई गई, तो कोची इंपॉर्टेंट है। और कोची में अगर देखा जाए इसका एक भाग है आपका वेलिंगटन द्वीप। वेलिंगटन द्वीप केरल में ही है और कोची का भाग है। तो और वेलिंगटन द्वीप पे अगर देखा जाए तो देश का सबसे छोटा राष्ट्रीय राजमार्ग है एन एच फोर्टी सेवन ए, तो वो भी हमारा वेलिंगटन द्वीप पर स्थित है केरल के कोची में। तो कोची में ही अगर बात आती है इंडियन कोस्ट गार्ड ने अपना दूसरा एयर स्क्वाड्रन 845 शामिल किया है, यानी कमीशन किया है।
यह है हमारी लास्ट वीडियो का सवाल जिसका आंसर था 150। और अगर बात करें हम हमारे आज के सवाल की, तो आज का सवाल है हाल ही में किस राज्य सरकार ने जीवला विशेष ऋण योजना शुरू की है? तो इसका आपको आंसर देना है कमेंट बॉक्स में। और यहाँ से आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं telegram, facebook, instagram और Whatsapp Group पर ज्वाइन कर सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you guys.